हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी बस, अगर आपने काट एक्जाम 2021 अपियर किया है और आप इस साल एक MBA एस्पेरेंट और किसी रीजन की वज़े से आपका जो काट का एक्जाम है वो आपकी एक्सपेक्टेशन का कॉर्डिंग नहीं हुआ है और आपको यह लग रहा है या मेरा तो साल वेस्ट हो गया अब मैं इस साल कुछ नहीं कर पाऊंगा मुझे एर ड्रॉप करना पड़ेगा then you are absolutely wrong क्यों क्योंकि आपका काट का एक्जाम ओवर हुआ है बट still you have a very very solid chance कि आप अभी भी अपने ड्रीम MBA कॉलेज में जा सकते हो तो अगर आपके माइंड में किसी भी तरह की negativity है demotivation है या फिर आपको लग रहा है यार मैं तो कर नहीं पाऊंगा तो यह वीडियो आप एंड तक देख लेना यह वीडियो आपके सारी के सारे doubts को clear कर देगी और आपकी जो पूरी पूरी energy है वो एक सही direction में channelize हो जाएग जिनका exam expectation का according नहीं रहा लेकिन जब आप examination hall से बाहर निकले थे आपको यह realization होगे त्यार इससे better कर सकता था थोड़ा सा effort और लगाता तो paper इतना difficult नहीं था जितना मुझे हमेशा लगता और यही चीज हमें हर एक exam में realize होती है तो अगर मैं cat exam के motive की बात करूँ तो आपका objective यही है कि आप एक अच्छे MBA college में जाना चाहते हो राइट अब अच्छे MBA college में जाने के लिए आप cat से भी जा सकते हो otherwise आपके पास बहुत सारे exam से जो upcoming है जैसे zat का exam हो गया जिसके थूरू आप XLRI, IMT, XIMB जैसे college में जा सकते हो आपका IFT है जिसके थूरू आप IFT Delhi, Kolkata मे जा सकते हो, then हमारे सामने NMAT आने वाला है, snap का option हमारे सामने जिसके थूरू हम SIBM पूने हो गया, SMH RD हो गया, then आपके सामने testnet आएगा, जो ROI के लिए one of the best college इंडिया का माने जाता है, then SRCC GBO का exam आएगा, जिसके थूरू आप अपनी further education कर सकते हो, then आपके सामने एक GMT आए जा सकता था, और भी better कर सकता था, तो अब जो आपकी सीरियसने सना, इस सीरियसने को हमें ब्रेक नहीं होने देना है, हमें क्या करना है, जो भी हमारे सामने upcoming exams है, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वो कहते हैं सिरफ cat देंगे, other exams नहीं देंगे, ZAT नहीं देंगे, NMAT न आपको आगे, वीडियो में ऐसे बहुत सारे स्टेंट्स बताने वाला हूँ, जो cat में इतना अच्छे स्कोर नहीं कर पाई, लेकिन आज की डेट में, वो भाई, dream college जैसे, XLRI हो गया, IFT हो गया, SIBM पूने हो गया, then उसके बाद, CMAT के तुरु टॉप इंस्टूट में गए हैं, क्योंकि जब हम उन एक्जाम्स को अच्छे से अपियर करेंगे, उसके बाद, end में, जब जहां-जहां सेलेक्शन होगा, हम decide करेंगे, हमें कहां-कहां पे admission लेना है, तो अभी से हम अपने door close नहीं करेंगे, open mind के साथ, जो भी एक्जाम्स आ रहे हैं, वो अपियर करने हैं, क्योंकि यह हमारा साल जादे important है, हमारा year जादे important है, rather than 2 extra exam, ठीक है, तो अब मैं अगर बात करूँ, कौन-कौन से exams आने वाले हैं, सबसे पहले हम ZAT exam, यह exam आपके लिए golden opportunity है, golden opportunity मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप ZAT का stats देखोगे, आप facts देख है, इसके साथ ही, जो यह 80,000 बच्चे होते हैं, इसमें से लगबग 50% बच्चा serious ही नहीं होता, क्योंकि cat के बाद वो इतना जादा demotivate हो जाता है, उसे लगता है, अब तो मैं कुछ करनी पाऊंगा, और उसके mind में एक barrier बना हुआ है, कि ZAT तो cat से भी difficult होता है, लेकिन actual म इसा नहीं है, अगर आप ZAT देखोगे, तो ZAT में आपका verbal है, ZAT में आपका quants आता है, और ZAT में आपका decision making आता है, जो आपका make और break होता है, ठीक है, अब यहाँ पे LRDA नहीं आता cat की तरह, ठीक है, और बाकी आप doable exam होता है, जो GK के section आता है, वो आपकी cut off के लिए count नही call है, तो इसका मतलब यह इतना difficult exam नहीं है, जो आप crack नहीं कर सकते है, हाँ, आपको थोड़ा सा one month effort डालना होगा, decision making पढ़ना होगा, ZAT के previous year paper हमें solve करने है, ZAT के marks लगाने, ताकि इस paper को लेके हम काफी जादा comfortable हो जाए, अगर आपके mind में एक image बनी है, कि ZAT का exam difficult है, तो भ है, और अगर आप इसकी preparation का method देख रहे हो, हमारे ZAT का crash course भी start हो रहा है, second of December से मतलब one month का crash course है, जिसमें to the point ZAT की preparation हम लोग करने वाले काफी सारे ZAT के topper से जो आपको आगे दिखाऊंगा, जिनका response कैसा रहा हो, course को लेके वो भी आप देख सकते हो, लेकिन second December से पूरा का अब बैस start हो रहा है, ZAT की सिर्फ test series भी live हो चुकी है, वो आप देख सकते हो, तो ये exam हमें importantly देना है, क्योंकि इंडिया के top MB institute इसका score accept करते हैं, इसके बाद अगर मैं बात करूँ SNAP की, तो SNAP भी एक major exam है, क्योंकि SNAP के तुरू बहुत सारे colleges हैं, जितने भी symbiosis के umbrella में आत सकते हो, again जो SNAP के साथ अच्छी बात है, वो ये है कि 1R का exam है, speed based exam है, जो difficulty level रहता है, वो easy रहता है, यहाँ पर आपका LR आता है, वो basic level का आता है, quants काफी असान रहता है, verbal में भी आपको जो questions रहते हैं, वो difficult नहीं रहते हैं, complicated नहीं रहते हैं, direct RCs आते हैं, तो थोड़ी से अगर आपने आपने speed build कर लिया, आपने concept को clear कर लिया, तो इस exam को आप अच्छे से निकाल सकते हैं, इसकी भी test series live हो गई है, इसका जो crash course है, वो start हो रहा है 1st December से, जिसमें to the point snap related हम लोग preparation करने वाले, अच्छी बात snap के साथ क्या है, आपके सामने 3 dates होते हैं, उसमें से कोई भी आप 2 attempts दे सकते हो, तो आप 2 तारीक select कर ले, 19 December कर सकते हो, उसके आप 8th और 16 में से एक date select कर सकते हो, और जहां पे आपकी best performance हाईगी, वो व call WhatsApp कर सकते हो, otherwise direct website पर चले जाओ, studybus.co.in पे, इसके बाद अगर मैं बात कुरो तो मेरे सामने NMAT का exam है, NMAT का score आपको पता है, काफी सार institute accept करते हैं, जिसमें आपका flagship जो college हो गया, NMIMS मुंबई, इसके बाद आपका SDA वोकनी हो गया, आप Christ University में apply कर सकते हो, उसके बाद जो exam B का program होता है, उसमें आप apply कर सकते हो, उसके बाद आपका IBS भी accept करता है, ये score and और भी colleges हैं, बढ़ ये कुछ institutes हैं, जो अच्छे institutes हैं, जहां पे आप try कर सकते हो, तो इसका भी अगर आपने form भरा है, तो NMAT के mocks लगाओ, adaptive mocks हमारी website पे live है, adaptive paper देना जरूरी है, क अगर आपके बास already हैं, तो seriousness के साथ उन attempts को दो, and then आप अपनी तयारी को proceed करो, NMAT का भी crash course website पे live है, वो भी आप check out कर सकते हो, इसके बाद अगर मैं बात करूँ, तो IFT की बात कर रहा है, IFT आपका exactly cat के 7 days बात है, तो 7 days बात है, तो आपने जो preparation करी हुई है, वो more than enough है, इ आपके पूरी last one year के current affairs हो जाएंगे, काफी सारे बच्चों को डर लगता है सर, जीके तो मैं करी नहीं पाऊंगा, क्योंकि इसमें तो sectional cutoff भी होती है, लेकिन sectional cutoff बहुत कम होती है, ठीके तो आप अराम से कर सकते हो, 3-4 question करने पे ही, आपकी sectional cutoff clear हो जाती है, अब IFT exam को crack करने के लिए आपको दो चीज़े जरूर करनी है, एक तो GK करना ही करना है, इसके साथ आपको IFT के previous year paper solve करने है, previous year इसलिए solve करने है, क्योंकि IFT में ये trend देखा गया है, कि previous year जैसे similar questions बार बार repeat होते हैं, तो IFT के previous year साथ में आपको IFT के mocks लगाने हैं, तो जो भी आपको next six to seven days बचे हैं, उनमें आपको GK, जिसकी वीडियो चैनल पर भी आजएगा, आप अपने level पर भी study कर सकते हो, इसके साथ ये दो चीज़े आपको करने हैं, तो IFT mocks हमारे live हो चुके हैं, जिसमें हम previous year paper भी आपको कराते हैं, वो भी website पे available है, studybus.co.in पर जाके enroll आप कर सकत हो, और इस exam के through भी आप एक top institute जैसे IFT Delhi हो गया, IFT का Kolkata campus हो गया, इनमें आप admission ले सकते हो, जो again बहुत अच्छे colleges है, यहां से भी आपका average package रहता है, 19-20 lakh ता मिल जाता है, जो एक काफी अच्छे ही आपके career को growth दे सकता है, इसके बाद अगर मैं बात करूँ, तो TISC का exam one of the best college इंडिया का है, अगर आप ROI की terms में बात करोगे, अगर आप HR के colleges की बात करो तो इंडिया के जो top 3 colleges माने जाते हैं, एक आपका एक्सलराई जमशेत पूर हो गया, उसके बद आपका TISC आता है, देन आपका SMH, RD आता है, ठीक है, तो अगर आप HR में जाना चाते हो, त एक्सलराई आपका Z के थूरू accept करता है, TIS आपका अपना TISNet के थूरू करता है, और SMH, RD जो है, वो snap के थूरू करता है, तो HR वाले students के लिए तो तीनों top colleges के option अभी भी open है, इसके साथ इक TIS में और भी multiple courses होते हैं, बहुत सारी streams में, यह अपनी masters कराता है, चाहे वो disaster management हो globalization हो, media में हो, culture studies में हो, आपको आगे hospital management में जाना हो, health management में जाना हो, हर तरह के courses आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, तो TISNet का paper आप appear कर सकते हो, यहाँ से भी आपको काफी अच्छी opportunity मिल जाएगी, जैसे इसका notification आएगा, मैं वीडियो बना दूँगा, अभी तक इसका update नहीं हैं, लेकिन जो इसका exam होता है, वो January end, या फिर आपका February में होगा, ठीक है, तो यह भी opportunity हमारे सामने available है, इसके बाद हमारे सामने XGMT है, XGMT के through, आप exam B में admission ले सकते हो, जो भी इनके top courses हैं, इनकी जो tentative dates हैं, वो out हो चुकी हैं, जो आपका exam होगा, वो 30th January को होगा, तो आप exam B के अगर placement की बात करोगे, काफे अची placement आप चेक करों, इनकी website पे, around भई आपको 10 से 12 lakh का package मिल जाता है, which is a good start for your career, तो यहाँ पे भी आप try कर सकते हो, तो इसके लिए आपको XGMT का paper देना पड़ता है, exam B और भी exams accept करता है, लेकिन ये भी एक option है, जिसको आप open रख सकते हो, इस paper का जो pattern होता है, वो लगबग, Z के according होता है, जिस तरह का Z का paper होता है, अगर आप देखोगे, आपका quant आता है, verbal ability आता है, data interpretation आता है, देन आपका emotional question होता है, जो more or less decision making जैसा होता है, देन आपका general awareness आता है, तो यह आपका paper pattern रहता है, तो इसको आपको appear करना है, आप exam B में admission ले सकते हैं, अच्छा career आप यहाँ से start कर पाऊगे, ठीक है, एक GMT की test series भी website पे live होने वाली है, तो अगर आप इसके experience हो, तो stay tuned to the channel, इसके बाद बात करो तो एक major MBA exam, जो है आपका CMAT का exam, CMAT का exam है, उसका score बहुत सारे top institute accept करते हैं, जैसे आपका JBIMS हो गया, तो बहुत सारे top institute है, जो CMAT का score accept करते हैं, हमारे यहाँ से CMAT की All India Rank 3 गई हुई है, जिसका मतलब यह है कि आप भी कर सकते हैं, उस बच्चे का cat और zat normal रहा था, बट CMAT में इस बच्चे ने 99.99 score करा आगया, आपको इसका score card दिखाऊंगा, तो यह भी एक major exam option है, इसके लिए आपके पास time है, इसका भी जो exam होता है, वो January, February के time होगा, तो आपके पास ample time है, कि आप इसकी तयारी यहाँ पे कर सकते हो, then अगर मैं बात तो CT, CT का एक major exam होता है, जिसका admission आपका होता है, महरास्टरा के जितने भी top institute है, तो महरास्टरा के जितने भी colleges है, चाहे वो आपक around 3 months के आजपास है, जिसमें आप तयारी पूरी की पूरी कर सकते हो, और इस exam को crack करके, आप यहाँ पे admission ले सकते हो, बच्चों को एक doubt रहता है, कि सर यहाँ पे सारी की सारी seat है, क्या महरास्टरा वाले बच्चों के लिए क्या, ऐसा नहीं है, 85% जो seats होते हैं, वो है कि top institutes है, अगर आप इस exam को भी अच्छे से appear करो, एक top percentile achieve करो, तो आप भी यहाँ पे admission ले सकते हो, इसके बाद मेरे सामने, एक option है, SRCC GBO का, SRCC GBO जो है, आपको पता है, Delhi University का college है, श्रीराम College of Commerce, which is very famous college for under graduation, अगर आप इसके post graduation या master's या further education की बात करोगे, तो इनका GBO program ह जिसको यह बोलते है, PGD, GBO, post graduation, diploma in global business operation, यह college and यह course की अच्छी बात यह है, कि भई आपका ROI काफी strong है, total जो fees है, that is around 3.2 lakh, और जो आपका average package लग जाता है, वो around 10 to 11 lakh लग जाता है, साथ में SRCC का brand मिल जाता है, जो lifetime आपको help करता है, इसका भी जो exam होता है, वो आपका March में हो सकते हो, again, एक easy exam है, जिसको crack करके, आप अपने अच्छे MBA college का जो dream है, उसको pursue कर सकते हो, then इसके बाद अगर मैं बात करूँ, तो PGD, BA, जो ऐसे experiment है, जो एक बहुत ही top institute है, top course में जाना चाहते है, तो PGD, BA जो है, वो एक joint course है, I am Calcutta, ISI and IIT, खड़कूर, तो इंडिया के top three institutes, मिलके आपको post graduation, deployment, business analytics कराते हैं, हमें पता है, future जो है, business analytics का है, तो यहाँ पे भी आप admission ले सकते हो, इसका भी जो entrance होता है, वो around February, March के time होगा, जब notification आएगा, हम लोग वीडियो बना देंगे, अगर आप इस course की placements देखोगे, तो by 2020 और 19 की placement देखो, average package अगर आप दे 33.23, आपका 19 का, और highest package अगर आप देखोगे, 41 और 40 रेक, तो top placement है, जो top IMs होते हैं, उस level की placement इस course से होती है, इस course में जो different होता है, वो यह होता है कि इस paper में, आपका higher math आता है, higher math का क्या मतलब हो गया, determinants, matrices, then आपका integration, differentiation, relation, function, इसके question आप से पूछे जाते हैं, तो यह आ आपकी 4 साल की graduation हो, या फिर 3 years की graduation है, then plus 2 होना चीए, मतलब या तो 4 years की आपकी graduation होनी चीए, और अगर आपने कोई 3 year की graduation करी है, तो उसके साथ आपने कोई 2 year की post graduation कर रखी हो, या कुछ आपने course कर रखा हो, तब ही आप इसमें apply कर सकते हो, detail videos की आजाएगी, जैसे इसके forms out कोटों के क्या eligibility criteria, क्या cut-offs रहती है, लेकिन ये भी आपके सामने major option है, जिसके थुरू आप best institute में enter कर सकते हो, तो आपने देखा, top 10 मैंने आपको options बताए, जो अभी भी आपके सामने available हो, अब आप यहाँ पे student देखो, जो हमारे यहाँ से crash courses से गए है, और आज की rate में dream institute म आपको यह नहीं सोचना, मेरा एक साल चला गया, आपको अभी जितने भी options है, वहाँ पे 100% efforts के साथ apply करना है, क्योंकि हमारा objective है, top MBA college में जाना, चाहे वो cat की थुरू हो, चाहे zat की थुरू हो, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंग 99.69 percentile in zat, I can't thank study bus enough for this result, then आशित 99.65, the course was amazing, then Saksham Manutra 98.88, thanks for the amazing content, Mayur 98.02, the course was perfect and helped me to crack cat, then उसके वाद आप देख सकते हो, रोहर नागर 97.63, excellent course, videos and mocks were very helpful, पार्थ 97.59 percentile, great course structure, अभीशेक जन 96.13, आयूश 96.85, सूरज 95.26, इस तरह का बच्चों का result यहाँ पे ZAT से निकला है, तो आप भी इसके लिए try कर सकते हो, 99.66, 99.60, 99.44, 99.42, 99.24, इसके बाद आप देख सकते हो, 99.43, 99.34, then crash course जिन्होंने join किया था, 99.34, 99.12, 98.56, यह सारे crash course के आप बच्चे देख पारे हो, जिन्होंने dream percentile achieve करके आज अपने dream column में पढ़ाई कर रहे है, then 99.26, 98.94, 98.88, 98.43, और इस तरह के काफी सारे students आप यह सकोर करा है, इसके साथ IFT के बच्चे आप देख सकते हो, शिल्पी, मुस्कान, पुजीता, श्रेयस, then इन्होंने प्रांशु, यूगल, अजितेश, अक्षे, सौरब, यह सब वो students है, जिन्होंने cat में या तो अच्छा perform करा है, उसके साथ IFT भी crack कर दिया, या फिर अगर इन्होंने अपना पूरा effort लगा दियो, और यही reason है, कि यह भाई, टॉप institute में आज पहुँच पाए, इस तरह के सारे बच्चों ने यहाँ पर response की है, 251 marks, 246, 245, 243, 243, जो students के result आए है, उसके बाद आप यहाँ पर देखो, सत्या संदीप, 263, 248, 243, 243, 239, इस तरह के marks यहाँ पर रहे हैं, CMAT के अगर आप देखोगे, All India Rank 3 जीत मुकर जी की आई थी, 99.99% L, हमारे आसी इसने बच्चे ने तयारी की थी, और आज अपने अगें ड्रीम MBA कॉलेज में, इसके लावा और भी CMAT के टॉपर 99.94, 99.7, 99.57, 99.48, देन आप देखोगे 99.8, 1, 5, 7, 3, 2, 2, 3, इस तरह के results CMAT में भी रहे हैं, देन टिस में भी आप देख सकते हो, टिस के टॉपर्स यहां से काफी सारे निकले हैं, यह दुबन 77, मार्क, शोबी 76, 71, 70, 75, 70, 70, 70 प्लस पे, आपको यहां के जो टॉप 2, 3 कोर्सिस हैं, वहां से कॉल आ जाती है, XGMT में भी 99.94, 99.64, 98.39, 99.26, 99.15, 99.05, इस तरह की यहां पे percentile रहे हैं, तो हर एक exam को to the point उसी तरह से हम लोग तयार करेंगे, जिस तरह से हमने cat में effort लगाये, even better efforts लगाएंगे, ताकि इसी साल हमारा dream column में selection हो, और जितने भी हमारे crash courses है, एक एक करके सारे exam के crash courses आएंगे, जिसमें to the point वही पढ़ाया जाएगा, उस exam के लिए जो relevant है, आपने खुद भी बहुत सारी revision videos देखे होंगे, cat के time, and similar type of questions आपने exam में आज phase भी करेंगे, और इसी type से हम बाकी exams की भी तयारी करेंगे, किसी भी course के बारे में जानना है, तो not going to accept defeat until we compete, और हम सारे exam में अपने best possible effort के साथ compete करने वाले हैं, और इसी साल एक dream MBA college में जाने वाले हैं, so all the best, take care.